हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग इंग्लिश के चैप्टर 12 द Olympics में आगे के भाग को कवर करेंगे जो बाकी रह गया था। पहले बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने ओलंपिक गेम्स के ओरिजिन, ठीक है, और उसके पीछे की क्या कहानी थी, है ना, और मॉडर्न ओलंपिक गेम कैसे स्टार्ट हुआ इसके बारे में जाना था। अब हम आगे उसी मॉडर्न ओलंपिक पे जो गेम थे उन्हीं के आगे की ये कहानी को पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, the the Olympic Games are held every four years. जो मॉडर्न ओलंपिक गेम्स है वो हर चार साल के बाद होता है। Olympic symbol, the Olympic symbol with five ring stand for the unity of five continent. और अगर आप ओलंपिक गेम खेलते हो तो उसका एक न एक, एक सिंबल ज़रूर होता है। उस सिंबल में जो आपको पांच रंग दिखाई देंगे और ये पांचों रिंग जो हैं वो पांच कंटिनेंट, पांच महाद्वीपों की एकता को प्रदर्शित करते हैं। At least one of the colour of the ring, blue, black, red, yellow and green. और ये जो पांचों रिंग होते हैं ये पांच रंग के होते हैं, ब्लू, ब्लैक, रेड, येलो और ग्रीन कलर के, ठीक है। और ये जो कलर होते हैं आपको जो भी कंट्री ओलंपिक में भाग लेती है उन सभी भाग लेने वाली कंट्रीज़ के फ्लैग में आपको इन पांचों कलर में से कोई ना कोई कलर ज़रूर मिलेगा, ठीक है। अब ओलंपिक गेम्स का एक मोटो होता है, एक उद्देश्य होता है। तो ओलंपिक गेम्स का जो मोटो होता है, the Olympic motto is in Latin, वो लैटिन में लिखा हुआ है जिसे हम सिट्रस, एलिटस और फोर्टियस कहते हैं, जिसका मीनिंग होता है द थ्री वर्ड्स मीन, इन तीनों शब्दों का मीनिंग होता है स्विफ्टर, हाइयर एंड स्ट्रॉन्गर। अब according to Coubertin it describe the aim of great athletes all over the world. अब ये तीनों जो मोटो के वर्ड है इस कुबर्टिन के अनुसार ये पूरी दुनिया के महान एथलीटों के उद्देश्य को डिस्क्राइब करते हैं, ठीक है। अब ओलंपिक गेम जो है वीक बिफोर, एक हफ्ता पहले, एक a woman dressed in Greek robe, एक महिला जो ग्रीक के कपड़े पहने हुए आती है और light the Olympic torch in Olympia valley in Greece. Greece के ओलंपिया वैली में ओलंपिक टॉर्च को जला करके जो है इस गेम की शुरुआत करती है एक हफ्ता पहले। This torch is carried through different countries. अब ये जलता हुआ टॉर्च अलग-अलग देशों में पार्टिसिपेंट्स के द्वारा ले जाया जाता है और final runner carries it to the stadium just before the games origin. और आखिर में ये जो टॉर्च है वो और आखिरी रनर के द्वारा जिस स्टेडियम में ओलंपिक गेम होना होता है उस देश के स्टेडियम में लेके आया जाता है।
प्यारे बच्चों, the Olympic flame is kept burning until the game come to close. और ये ओलंपिक गेम फ्लेम जो एक ग्रीक ड्रेसेड वुमेन ने जलाया था एक हफ्ता पहले, वो जो है जैसे जब गेम समाप्त हो जाता है उस समय इस ओलंपिक फ्लेम को बुझा दिया जाता है। The flame is put out at the closing ceremony, ठीक है, और क्लोजिंग सेरेमनी में ये फ्लेम बुझा दिया जाता है। आफ्टर दिस, इसके बाद जब गेम समाप्त हो जाता है, ओलंपिक टॉर्च बुझा दी जाती है, <coughs> तो उसके बाद जो एथलीट्स होते हैं वो अपने अपने घरों को लौट जाते हैं। अब उन एथलीट्स में से there are some winner and there many loser, और कई जीते हुए होते हैं और कई हारे हुए होते हैं। Winning in the Olympic is indeed an honour, ठीक है, ओलंपिक में जीतना जीतना एक सम्मान की बात होती है। But loser do not lose heart heart, लेकिन जो हारे होते हैं वो भी अपना दिल नहीं हारते, ठीक है, उनको दुख नहीं होता हारने का। क्यों? Everyone should think about the hard work and training that they had do to come to the game, क्योंकि हर कोई ये सोच के जाता है कि अब वो जाएंगे, कठिन मेहनत करेंगे, ट्रेनिंग करेंगे और फिर आके इस गेम में अच्छा करेंगे। And many of them feel happy, और बहुत सारे लोग इसलिए भी खुश होते हैं कि although they did not win, वो जीत तो नहीं सके, they had to chance to compete against the best player in their field, लेकिन उन्हें इस खेल के मैदान में अपने अपने फील्ड में महारथी खिलाड़ियों से खेलने का मौका मिला, कंपटीशन करने का मौका मिला। Participating in the Olympic is indeed an honour, Olympic में खेलना भी एक सम्मान की बात होती है क्योंकि वहाँ आपको बेस्ट प्लेयर खेलने को मिलते हैं, के साथ खेलने को मिलता है। Perhaps they also remember the wonderful advice that Baron Baron Pierre de Coubertin gave. और सबसे ख़ास बात यह है कि वहाँ पर आपको हमेशा बैरन डी पायर डी कुबर्टिन ने जो मैसेज दिया है, एडवाइस दी है, उसको याद रखना चाहिए। His message to all Olympic participant was, उनका जो मैसेज है सभी ओलंपिक पार्टिसिपेंट के लिए वो था, the most important thing in the Olympic game is not to win, कि ओलंपिक खेल खेलने का मकसद केवल जीतना नहीं होना चाहिए, ठीक है, बल्कि पार्टिसिपेट करना होना चाहिए। तो प्यारे बच्चों, यहीं पे ये चैप्टर समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है, और आप लोग इस स्टोरी को पढ़िएगा। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।